नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से wifistudy चैनल पर। मैं ankit gupta करता हूं आप सभी का स्वागत। जितने भी विद्यार्थी यहां पर जुड़ चुके हैं उन सभी को यहां पर गुड आफ्टरनून, आप सभी को यहां पर गुड नून। जितने भी विद्यार्थी जुड़ चुके हैं या जुड़ते जा रहे हैं, दो से तीन सेकंड के अंदर हम क्लास को यहाँ पर स्टार्ट कर देंगे। उससे पहले कुछ जरूरी जानकारियाँ जो आप सभी तक पहुँचानी है वो मैं आपको जल्दी से यहाँ पर बता देता हूँ। सबसे पहले जरूरी जानकारी आपके लिए यही है कि आज और कौन-कौन सी क्लासेस हैं जिनका आप लाभ उठा सकते हैं। gs के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको आज किन-किन क्लासेस में आपको ज्ञान अर्जित करने को मिलेगा। सबसे पहली चीज़, अभी तो ये क्लास आपकी रहेगी ही, इसके बाद आपको शाम छः बजे wifistudy studios, wifistudy studios channel पर जाकर आप शाम छः बजे भी यहाँ पर क्या कर सकते हैं, रैपिड क्विज आपके लिए लाया जाएगा, तो उस रैपिड क्विज का भी आनंद लीजिएगा। एक घंटे के लगभग ये क्लास होगी और यहाँ पर भी हम लोग gs के एमसीक्यूज के यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, तो इस क्लास का हिस्सा भी बनना मत भूलिएगा। इसके बाद कल सुबह ग्यारह बजे, कल सुबह ग्यारह बजे आप हिस्सा बन सकते हैं दो घंटे की स्टैटिक क्लास जो कि आपकी चलने वाली है फ्री ऑफ कॉस्ट अनअकैडमी के चैनल पर, अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर, तो वहां पर भी आप अपनी उस क्लास का हिस्सा बनिए। इसके अलावा शाम चार बजे अगर हम बात करें कल आपकी रैपिड क्विज कल भी होगी जो कि होगी आपकी wifistudy स्टूडियोज चैनल पर, तो इन सभी क्लासेस का हिस्सा बनिए और ज्ञान अर्जित कीजिए। जितने भी लोग यहाँ पर जुड़ते जा रहे हैं, शारदा जी हैं, अमरजीत जी हैं, नमस्कार भैया। शारदा जी आपको भी नमस्कार भाई, नमस्कार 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 आप सभी को। Ravi Ranjan ji hello hello everyone, Arjun very good very good. चलिए स्टार्ट किया जाए। चलिए तो रैपिड क्विज आज शाम छह बजे wifistudy स्टूडियोज पर जुड़ना मत भूलिएगा। कल सुबह ग्यारह बजे दो घंटे का आपका यहाँ पर marathon class है अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर, स्टैटिक gk की दो घंटे क्लास होगी, बहुत सारे एमसीक्यूज और नॉलेज को डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर जब हम लोग वाईफाई अनअकैडमी पर आते हैं ना, तो अनअकैडमी में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि अगर मान लेते हैं ऑल ओवर इंडिया चार सौ लोग हमारे साथ यहाँ पर स्टैटिक gk की क्लास में जुड़े होंगे, तो उन चार सौ में से हर स्टूडेंट के द्वारा जो भी आंसर किया जाएगा, मैं आपको बता सकता हूं कि हर क्वेश्चन के बाद टॉप थ्री स्टूडेंट कौन है जिन्होंने ऑल ओवर इंडिया यहां पर टॉप किया है। और सेशन के लास्ट में मैं ये भी बता दूंगा कि उन चार सौ विद्यार्थियों में से जो कि यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया से मेरे साथ यहाँ पर जुड़े थे, उन चार सौ विद्यार्थियों में से टॉप टेन स्टूडेंट्स कौन है, ये भी आपको उस क्लास के लास्ट में बिल्कुल पता चल जाएगा। तो ये आपके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म बन जाता है जहां पर आप ये देख सकते हैं कि आप ऑल ओवर इंडिया आपकी रैंकिंग क्या बनती है, तो यहाँ पर जरूर जुड़िएगा। इसके अलावा अगर आपका एम ये भी है कि इस साल आप बैंक के जो भी फॉर्म वगैरह निकलने हैं, जो भी बैंक के एग्जाम होने हैं, उन एग्जाम को भी आप लोग फिल करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको एक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा जिसका नाम बनेगा wifistudy बैंक। इस टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन करने पर आपको Prabal sir, Ritika ma'am, Gauri ma'am और मैं यानी कि अंकित सर, मैं चारों एजुकेटर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप इन एजुकेटर्स के साथ यहाँ पर जा सकते हैं और आपको सारी की सारी अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशन बैंक का एग्जाम से रिलेटेड आपको मिलती रहेगी। इसके अलावा एक जून से यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी का क्रैश कोर्स लॉन्च हो रहा है जो कि एक जून से स्टार्ट होगा। इसकी क्लासेस रात के 10 से 11 बजे के बीच में चलेंगी। टाइमिंग जानबूझकर रात की इसीलिए रखी गई है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो लोग वर्किंग होते हैं या दिन भर ऑफिस में काम करते हैं या बहुत आ, दूसरे वर्क करते हैं, दिन भर दूसरे कामों में बिजी रहते हैं। तो रात को 10 से लेकर 11 बजे के बीच में एक घंटा आपकी लाइव क्लास होगी। ये जो क्रैश कोर्स है इंडियन ज्योग्राफी का, ये टोटल 18 डेज का क्रैश कोर्स है। इसमें हर तीन टॉपिक के बाद, इंडियन ज्योग्राफी के हर तीन टॉपिक के बाद एक आपके लिए डाउट सेशन रखा गया है। फिर तीन टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे इंडियन ज्योग्राफी के, फिर एक डाउट सेशन, यानी कि जो लास्ट आप तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे उसमें आपको कोई समस्या है, दिक्कत है, उसके लिए एक अलग से डाउट सेशन होगा। फिर से हम लोग तीन नए टॉपिक डिस्कस करेंगे और उसके बाद फिर से एक आपका डाउट सेशन होगा। इस क्रैश कोर्स के लास्ट में एक घंटा जो आपका लेक्चर होगा वो gk वन लाइनर का भी होगा। बहुत सारे वन लाइनर क्वेश्चन यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी के ऊपर बेस्ड रहेंगे। और आखिरी जो ये डेट होगी इंडियन ज्योग्राफी, जिस दिन हम लोग लास्ट डेट डिस्कस करेंगे उस दिन मेगा क्विज होगा जो कि दो घंटे का होगा, शाम सात बजे से लेकर नौ बजे के बीच में। तो इन अट्ठारह दिनों में आपकी इंडियन ज्योग्राफी बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी, जो कि हर एग्जाम को टारगेट करते हुए है। इंडियन ज्योग्राफी के सारे कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो जाएंगे। जैसे ही इंडियन ज्योग्राफी कंप्लीट होगी हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी की शुरुआत करेंगे। वर्ल्ड ज्योग्राफी का जो क्रैश कोर्स है आपका वो शुरू हो जाएगा। जो भी विद्यार्थी यहाँ पर छः महीने या एक साल के लिए सब्सक्रिप्शन लेते हैं उन्हें वो बैच भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, उन्हें अलग से सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं तो जो भी आपका अमाउंट बनेगा उस पर आप टारगेट टेन कोड लगा सकते हैं। इससे आपको क्या होगा, टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि आप बारह महीने का जो सब्सक्रिप्शन है वो लें, क्योंकि इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी के बाद इंडियन हिस्ट्री है, पॉलिटी है और आपकी इकोनॉमिक्स है। बार बार ये आपके लेक्चर्स आते रहेंगे, ये क्रैश कोर्स आपको मिलते रहेंगे, तो आपको बार बार वहां पर उन्हें परचेज करने की जरूरत नहीं होगी। प्रति महीना चार सौ पचास रुपये का सब्सक्रिप्शन है, जो कि एक साल के लिए अगर आप लेते हैं तो चौवन सौ रुपये का पड़ता है। और इतना ही अमाउंट अगर आप किसी भी कोचिंग में जाते हैं, लोग जो भी आपकी स्थानीय कोचिंग है वहां पर भी आपको इतना ही अमाउंट पे करना पड़ता है। अनअकैडमी का प्लेटफॉर्म बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप लोग अपना जो डाउट सेशन है उसमें आप मेरे से सवाल जवाब कर सकते हैं। आपकी एक एक चीज़ और छोटे से छोटे कॉन्सेप्ट को, ज्योग्राफी को मैं यहाँ पर क्लियर करा दूंगा। इसके लिए आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। Amount credit card, debit card के माध्यम से आप पे कर सकते हैं और टोटल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और टारगेट टेन आपको कोड लगा देना है, तो आप इस कोर्स के साथ यहाँ पर इनरोल हो जाएंगे। ओके गाइज, और इसके अलावा wifistudy bank exam, CSIR, UGC NET, SSC exam YouTube channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इनकी जो लिंक है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। इस पर्टिकुलर वीडियो के नीचे इन सभी की जो लिंक है, यूट्यूब चैनल्स की जो लिंक है वो आपको मिल जाएगी। तो चलिए अब बिना किसी देरी के यहाँ पर स्टार्ट कर देते हैं अपने पहले क्वेश्चन को। यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से रीड कीजिए और बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। बोकारो, भिलाई और राउरकेला मुख्य रूप से किस उद्योग के लिए जाने जाते हैं? Bokaro, Bhilai and Rourkela are mainly known for which industry?
Oil purification, gold mining, ship building के लिए या फिर स्टील, ये सभी के सभी आपके क्या हैं, ये स्टील कारखाने हैं। बोकारो की अगर मैं बात करता हूं, भिलाई की बात करूं, राउरकेला, राउरकेला कहां पर मौजूद है? राउरकेला ये आपका उड़ीसा स्टेट में मौजूद है। भिलाई की अगर हम लोग बात करते हैं तो भिलाऊ, भिलाई आपका कहां पर मौजूद है, इन सब की लोकेशन भी आपके एग्जाम के लिए यहां पर जरूरी बनती है, ये पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। बोकारो डिस्ट्रिक्ट ऑफ झारखंड, बोकारो की अगर हम लोग बात करते हैं तो बोकारो एक डिस्ट्रिक्ट बनता है कहां पर, झारखंड स्टेट में, वहां पर ये आपका मौजूद है। भिलाई की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो भिलाई स्टील प्लांट जो है वो आपका कहाँ पर मौजूद है, वो आपका जो मौजूद है भिलाई आपका उड़ीसा में है, राउरकेला आपका उड़ीसा में है, ये सारी चीज़ें आपको, हाँ भिलाई आपका छत्तीसगढ़ में है, ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है, इंपॉर्टेंट बनेगा। एक और चीज, जिन जिन कारखानों के आगे बी शब्द का इस्तेमाल है, इन कारखानों को यूएसएसएसआर, यूएसएसआर, एसएसआर यानी कि हम इसे कह सकते हैं रशिया, रशिया यानी कि आज का जो रूस है उनके द्वारा या उनकी हेल्प के द्वारा इनको यहाँ पर खड़ा किया गया है या इनकी शुरुआत हुई है। जबकि राउरकेला स्टील प्लांट की मैं बात करता हूं तो राउरकेला स्टील प्लांट ये उड़ीसा में मौजूद है और राउरकेला स्टील प्लांट को हमने जर्मनी की सहायता से क्या किया है, खड़ा किया है। जर्मनी की सहायता से कौन सा प्लांट बनवाया गया, राउरकेला। भिलाई और बोकारो ये किसकी सहायता से बने हैं, ये रूस की सहायता से आपके बने हैं। ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है। भिलाई के बारे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट आपका ये बन जाता है कि भिलाई स्टील प्लांट वहां की जो भील जनजाति है राज्य की, उसके नाम पर यह नाम आपका रखा गया है। ये पॉइंट आप लोग याद रख सकते हैं। ये सारी चीजें आपके लिए महत्वपूर्ण बनेंगी। अगला प्रश्न, ध्यान से क्वेश्चन को रीड कीजिएगा। अरे वाह, रानी कुमारी जी, वीरू भीरू राज दुबे, वेरी गुड, वीरू भीरू राज दुबे। चलिए अगला प्रश्न आप सभी के सामने है। प्रणब मुखर्जी, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, एपीजे अब्दुल कलाम और के आर नारायण। आपको यह बताना है कि इनमें से किस राष्ट्रपति की जो आत्मकथा है वो बनती है अ कोalition ईयर्स 1996 टू 2012। ये जो पूरा टाइम पीरियड है इसके बारे में उन्होंने यहाँ पर बयां किया है। ये भारत के राष्ट्रपति रहे हैं, भारत के फॉर्मर राष्ट्रपति रहे हैं। सही जवाब जो यहाँ पर बनता है वो बनता है ऑप्शन नंबर वन, यानी कि प्रणब मुखर्जी। प्रणब मुखर्जी साहब की बात करते हैं तो भारत के कौन से नंबर के प्रेसिडेंट थे? ये भारत के तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति थे, ये आपको याद रखना है। प्रणब मुखर्जी जी को 2019 में क्या दिया गया था? भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। प्रणब मुखर्जी एक जाने माने कांग्रेस के नेता बनते हैं, काफी लंबे समय तक फाइनेंस मिनिस्टर बने रहे कांग्रेस पार्टी में, ये भी याद रखिएगा। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जी जब भारत की राष्ट्रपति बनी थी तो ये भारत की पहली फीमेल प्रेसिडेंट थी, ये भी याद रखिएगा। एपीजे अब्दुल कलाम जी भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे, यानी कि इलेवेंथ प्राइम मिनिस्टर थे, इलेवेंथ प्रेसिडेंट थे, ये याद रखेंगे। एपीजे अब्दुल कलाम साहब को नाइनटीन नाइनटी सेवन, उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और ये भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे।
इनको आ, भारत के आ, अगर मैं बात करता हूं ये ग्यारहवें राष्ट्रपति थे एपीजे अब्दुल कलाम जी। इनकी ऑटोबायोग्राफी आत्मकथा अगर इनकी बात करते हैं तो आपने नाम सुना होगा wings of fire, wings of fire यानी कि अग्नि की उड़ान, इनकी आत्मकथा का नाम बनता है विंग्स ऑफ फायर। और इनकी आत्मकथा का दूसरा नाम बनता है टर्निंग पॉइंट्स। इनकी आत्मकथा दो अलग अलग भागों में विभाजित है, टर्निंग पॉइंट्स और विंग्स ऑफ फायर, याद रखिएगा। इसके अलावा 1998 में जो भारत ने दूसरा न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया था, 1998 में भारत ने दूसरी बार न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया था, उस न्यूक्लियर बॉम्ब को पूरी तरह से उस टेस्टिंग को यहां पर लीड कर रहे थे एपीजे अब्दुल कलाम जी। पूरा नाम बनता है अबुल पाकिर जैनुल आब्दीन अब्दुल कलाम। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, क्वेश्चन को बहुत ध्यान से रीड कीजिएगा, गलती की गुंजाइश ज्यादा है। जी हाँ, first lady president Pratibha Devi Singh Patil, very good Prachi Singh Parihar ji, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। हाँ बिल्कुल, ये वेस्ट बंगाल से संबंधित थे प्रणब मुखर्जी, इनका जन्म वेस्ट बंगाल में हुआ था, इसलिए आप उन्हें दादा भी कहते हैं। Wings of fire, dead man बिल्कुल सही है, द टर्निंग पॉइंट, ये दोनों किताबें बनती हैं एपीजे अब्दुल कलाम जी की। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा जल्दी से टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। विश्व की सबसे बड़ी मछली कौन सी है, which is the largest fish in the world. 90% लोग यहां पर आंसर जो देने वाले हैं <coughs> वो यहां पर मुझे लगता है सही जवाब देंगे। अरे सबको पता है, बच्चों वाला क्वेश्चन है, ब्लू व्हेल है या फिर व्हेल शार्क है, ऑर्का मछली है या फिर स्पर्म व्हेल है। अरे बहुत बच्चों वाला आंसर है। क्या आंसर होगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर वन आंसर होगा, ऑप्शन नंबर वन आंसर होगा ब्लू व्हेल। हाँ बिल्कुल, जितने भी लोग यहाँ पर वन आंसर कर रहे हैं सबके सब यहाँ पर गलत हैं। ध्यान से सुनिए, यहां पर यह लिखा हुआ है कि largest fish in the world, यहां पर लार्जेस्ट मैमल नहीं लिखा हुआ है। स्तनपायी की बात नहीं कर रहे हैं कि स्तनपायी जानवरों की अगर हम बात करें तो दुनिया की सबसे बड़ी स्तनपायी जानवर की अगर हम बात करते हैं तो वो आपकी ब्लू व्हेल बनती है। अगर स्तनपायी पूछा जाएगा, लार्जेस्ट मैमल पूछा जाएगा, तब आपका आंसर ब्लू व्हेल होगा। लेकिन यहाँ पर मछली पूछी गई है। अब आप लोग कहेंगे सर मछली में और स्तनपायी में, मैमल में क्या कोई डिफरेंस होता है? जी हाँ बिल्कुल होता है। मछली की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो मछली के बारे में याद रखिएगा, मछली और स्तनपायी में कई अलग अलग डिफरेंस होते हैं। जैसे कि ब्लू व्हेल की बात करते हैं तो ब्लू व्हेल एक स्तनपायी है और ये सांस लेती है हवा से, यानी कि ब्लू व्हेल को सांस लेने के लिए समुद्र की सतह पर आना पड़ता है। लेकिन मछलियों की हम लोग बात करते हैं तो मछलियां सांस नहीं लेती, ये पानी के माध्यम से ही ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करती हैं, इन्हें सांस लेने के लिए सतह पर नहीं आना होगा। स्तनपायी जानवरों की बात करते हैं तो ये बच्चे पैदा करते हैं, जबकि आपकी जो मछलियाँ होती हैं वो अंडे देती हैं। ये डिफरेंस आपका बनेगा यहाँ पर, बहुत लंबा चौड़ा डिफरेंस है यहाँ पर। तो इसीलिए मुझे मालूम था कि हजारों स्टूडेंट यही सही आंसर देने वाले हैं, इसलिए मुझे पता था बच्चों वाला आंसर है। लोग मोस्टली यहाँ पर ब्लू व्हेल ही आंसर लगाते हैं क्योंकि उनको पता है कि सबसे बड़ा जो स्तनपायी है या सबसे बड़ी जो नॉर्मली बोल देते हैं लोग कि मछली है वो ब्लू व्हेल ही है। लेकिन व्हेल शार्क, ब्लू व्हेल की अगर हम बात करें वो मैमल में काउंट होता है, स्तनपायी में काउंट होता है। जो शार्क होती है या व्हेल शार्क होती है वो मछलियों में काउंट होती है। ये पॉइंट आप लोग याद रखेंगे। कितने लोगों का सही जवाब था जरा yes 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 लिख के बता देना ईमानदारी से।
प्रश्न पसंद आया हो, क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक करते हुए चलिएगा क्लास को कि जी हाँ सर क्लास पसंद आती हुई चल रही है, अच्छा लगा। यहाँ पर जो गलती हमने आज अभी की है वो गलती हम एग्जाम में नहीं करेंगे, ये बात याद रखिएगा। सबसे बड़ा स्तनपायी बनेगा ब्लू व्हेल, लेकिन सबसे बड़ी अगर फिश पूछी जाती है, जो मछली होती है वो स्तनपायी से अलग होती है, तो आपको व्हेल शार्क आंसर करना होगा। Option number two here is the right answer. अगला क्वेश्चन, हार्ड क्वेश्चन नहीं है, पप्पू कुमार जी कह रहे हैं, तो ठीक है पप्पू जी बताइए अगला प्रश्न आपका क्या बनेगा। भारत के विदेश मंत्रालय की प्रमुख बनने वाली पहली महिला कौन थी या कौन है? Who is the first woman to become the head of India's Ministry of External Affairs? Indira Gandhi, Sushma Swaraj, Meira Kumar ji या राजकुमारी अमृत कौर? सही जवाब देना है तब आगे बढ़ना है। जबरदस्ती हो गई। <laughs> बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर यस जवाब दिया है, कुछ लोगों ने नो भी दिया है, यानी कि बहुत सारे लोगों ने आंसर गलत किया। क्वेश्चन का लेवल अच्छा था इसलिए आप लोग कंफ्यूज हो गए। याद रखना, मेरे पे कोई भरोसा मत रखना, मैं कहीं भी आप लोगों को फंसा सकता हूं। यहां पर बताइए सही जवाब क्या बनेगा। विदेश मंत्रालय पहली foreign affairs minister, foreign external affairs minister यहां पर क्या बनेगी? जल्दी से टाइप करके कमेंट बॉक्स में करेक्ट आंसर यहां पर बनेगा इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी जी की बात करते हैं, भारत की इकलौती अभी तक की फीमेल प्राइम मिनिस्टर हैं। इनके अलावा यही भारत की पहली फीमेल महिला प्राइम मिनिस्टर हैं और यही अभी तक की इकलौती फीमेल प्राइम मिनिस्टर हैं। इन्होंने प्रधानमंत्री के पद पर रहते हुए कुछ समय के लिए विदेश मंत्रालय का कार्यभार, नहीं नहीं नहीं, नहीं सॉरी, आ, ये प्रधानमंत्री बनने से पहले ही आपकी विदेश मंत्री थी, ये याद रखिएगा। ये सही जवाब यहाँ पर बनेगा। ये भारत में प्रधानमंत्री या भारत की अगली प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले ही ये भारत की क्या थी, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर थी, ये आप लोग याद रखेंगे। जो रेस्टिंग प्लेस बनता है जहां पर इनकी समाधि बनी हुई है, इंदिरा गांधी जी की समाधि को किस नाम से जाना जाता है, टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में यहां पर बता दीजिएगा। आगे चल के सुषमा स्वराज जी भी आपकी विदेश मंत्री बनती हैं, याद रखिएगा। इंदिरा गांधी जी के बाद में एक पॉइंट और याद रखिएगा, ये भारत की पहली फाइनेंस मिनिस्टर भी थी, भारत की पहली फाइनेंस फीमेल फाइनेंस मिनिस्टर भी थी, पहली महिला वित्त मंत्री भी थी, याद रखिएगा। इनका जो समाधि स्थल है उसे शक्ति घाट के नाम से जाना जाता है, सॉरी शक्ति, शक्ति घाट नहीं, शक्ति स्थल के नाम से जाना जाता है। विजय घाट के नाम से, विजय घाट के नाम से किस भारतीय प्रधानमंत्री की समाधि है? इसके अलावा किसान घाट के नाम से किस भारतीय प्रधानमंत्री की समाधि है? ये दोनों क्वेश्चन के आंसर जल्दी से मुझे टाइप करके बता दीजिएगा। इंदिरा गांधी का जो समाधि स्थल बनता है वो बनता है शक्ति स्थल, ये आप लोग यहां पर याद रखेंगे। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, उन दोनों प्रश्नों का आंसर कीजिए। विजय घाट किसकी समाधि बनती है? विजय घाट समाधि बनती है आपकी लाल बहादुर शास्त्री जी की। किसान घाट समाधि स्थल बनता है चौधरी चरण सिंह जी की। ये आप लोग यहां पर याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट बनता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और शांतिवन की बात करते हैं तो शांतिवन जो आपका बनता है वो बनता है जवाहरलाल नेहरू जी की समाधि स्थल, शांतिवन बनता है। इन सारी चीजों को यहाँ पर नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आप सभी के सामने राजस्थान से आ रहा है कि राजस्थान के किस किले को सोनार किला या द गोल्डन किले के नाम से भी जाना जाता है। सोनार किला, सोनार मतलब सोना या फिर गोल्डन किला भी इसको कहा जाता है। एक्चुअली होता यह है कि जब सनराइज होता है, जब सूर्योदय होता है, तो सूरज की जो लालिमा होती है या सूरज की जो किरणें होती हैं, जब ये इस किले पर पड़ती हैं तो ये सुनहरा नजर आता है। और जब सूर्यास्त होता है तभी भी इसका जो रंग होता है वो गोल्डन हो जाता है, जिसकी वजह से इसे सोनार किला या द गोल्डन किले के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। सही जवाब यहाँ पर बनता है जैसलमेर का किला। कुछ लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन भी होगा कि सर चित्तौड़गढ़ का किला होना चाहिए। चित्तौड़गढ़ के किले की बात करें तो ये वही किला है जिसके बारे में जो पद्मावत मूवी है जो बनी हुई है, जिसमें आपने देखा है अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है, रानी पद्मावती, चित्तौड़गढ़ की कहानी आपने सुनी होगी। 1303 में आक्रमण किया जाता है, ये आपको याद होगा। और मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखी गई पद्मावत किताब इसी के लिए है। मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत किताब में इसी बात का जिक्र किया है कि किस तरह से अलाउद्दीन खिलजी ने आज चित्तौड़गढ़ पर हमला किया था और वहां पर रानी पद्मावती को पाने का प्रयास किया था, लेकिन वहां की सभी महिलाओं ने वहां पर जौहर किया और अलाउद्दीन खिलजी को कुछ भी हासिल यहाँ पर नहीं हुआ। मेहरानगढ़ का किला, चित्तौड़गढ़ का किला, जैसलमेर का किला, नाहरगढ़ का किला, ये सभी के सभी किले आपके राजस्थान में ही मौजूद हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, ध्यान से क्वेश्चन को रीड कीजिए और बताइए सही जवाब यहाँ पर क्या बनेगा। किस पर्वत के माध्यम से भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग बनाई गई है? India's longest railway tunnel has been built through which mountain? Option आपके सामने है Pir Panjal mountain range, Sahyadri mountain range, Aravalli mountain range या फिर विंध्याचल माउंटेन रेंज। ये जो आपकी आ, सुरंग बनती है बनिहाल से लेकर बारामूला को जोड़ती है, ये याद रखिएगा, ये यहाँ पर महत्वपूर्ण बनता है। अरावली, वैसे मैं इसकी लोकेशन आपको बता देता हूँ, इसकी जो लोकेशन बनती है वो याद रखिएगा, इसकी लोकेशन जम्मू एंड कश्मीर में बनती है। इसकी लोकेशन कहाँ बनती है? जम्मू एंड कश्मीर में बनती है। और इस सुरंग की जो लंबाई बनती है अभी तक की ये लॉन्गेस्ट है, इसकी लंबाई 11 किलोमीटर से कुछ ज़्यादा है, 11.2 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई बनती है। ये पीर पांजाल रेंज के अंदर सुरंग खोदकर बनाई गई है और वर्तमान में सबसे लॉन्गेस्ट ये रेलवे टनल बनती है जो कि आपकी पीर पांजाल पहाड़ को खोदकर बनाई गई है। भारतीय रेलवे के टोटल कितने जोन बनते हैं? भारतीय रेलवे के टोटल 18 जोन्स बनते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। भारतीय रेलवे का सबसे बड़ा जोन क्या बनता है? रेलवे की यहाँ पर बात की जा रही है ना, तो भारतीय रेलवे के टोटल 18 जोन बनते हैं। उन्होंने 18 रेलवे जोन्स में से सबसे बड़ा रेलवे जोन कौन बनता है? टाइप करके कमेंट बॉक्स में। और सबसे लेटेस्ट रेलवे जोन कौन बनता है? तो बनता है आपका south coast railway, south coast railway जिसका हेडक्वार्टर बनता है विशाखापत्तनम। ये पॉइंट यहां पर आप लोग याद रखेंगे। भारत में रेलवे का पितामह किसे कहा जाता है? भारतीय रेलवे का फादर यानी कि पितामह किया जा, कहा जाता है लॉर्ड डलहौजी को, क्योंकि उसी के शासनकाल में, कार्यकाल में भारत में जो ट्रेन की पटरी है वो बिछाई गई थी 1853 में, मुंबई टू ठाणे, ये तो आप सभी को पता ही होगा। अगला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा, क्वेश्चन को ध्यान से रीड करना है और फिर बताना है। हाँ, लास्ट बनता है dead Doraemon south coast railway, headquarter बनता है इसका विशाखापत्तनम।
हाँ, 18वां रेलवे जोन विशाखापत्तनम है। मैंने आपसे प्रश्न ये पूछा है कि सबसे बड़ा railway zone northern railway zone आपका बनता है। अभी तक किसी ने आंसर किया नहीं है वैसे, लेकिन सबसे बड़ा जो रेलवे जोन बनता है वो नॉर्दर्न रेलवे जोन बनता है। इसका हेडक्वार्टर आपका दिल्ली बनता है, ये आपको याद रखना है। लॉर्ड डलहौजी इसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी कि विलय की नीति या राज हड़प नीति के लिए भी जाना जाता है, याद रखिएगा। अठारह सौ तिरपन में भारत में सबसे पहले ट्रेन चलाई गई थी, चौंतीस किलोमीटर का ट्रैक था और करीब मुंबई से ठाणे के बीच में पहली ट्रेन आपकी चलाई गई थी। अगला प्रश्न, इनमें से किस, इन किलों में से कौन सा किला एक समुद्री किला है? समुद्री किले का मतलब है कि चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, एक छोटा सा आइलैंड फोर्ट है। आइलैंड फोर्ट का मतलब ये है कि जिस तरह से आइलैंड होता है, आइलैंड क्या होता है? द्वीप होता है। द्वीप क्या होता है? एक जमीन होती है, एक जगह होती है, एक जमीनी भूमि होती है जो कि चारों तरफ से किससे घिरी होती है? चारों तरफ से समुद्र से घिरी होती है। तो यहाँ पर जो पोर्ट है वो चारों तरफ से आपका समुद्र से घिरा हुआ है, ये सी पोर्ट है। और आपको ये भी बताना होगा ये भारत के किस राज्य में आपका मौजूद है। गुलशन जी ने आंसर किया फोर्ट विलियम, यानी कि option number four, Fort William यहाँ पर है। अच्छा, मोस्टली लोग यहाँ पर फोर्ट विलियम के साथ जा रहे हैं जो कि अंग्रेजों ने बनवाया था। कितना सुंदर किला है, डोरेमोन तो किला ही देख रहे हैं कि सर कितना सुंदर किला है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। देखो किला देखो, करेक्ट आंसर बनता है जंजीरा किला। क्या बनता है? जंजीरा किला। जंजीरे किले का जो नाम है वो एक अरेबिक नेम है, अरेबियन भाषा से लिया गया शब्द है। अरेबियन भाषा में होता है जजीरा शब्द होता है। जजीरा शब्द का मतलब होता है एक आइलैंड, मतलब कि एक द्वीप, और जजीरा से ही बना हुआ शब्द है जंजीरा, याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण आपका बनता है। इतिहास में इसके बारे में जिक्र मिलता है। आप लोगों ने ये नहीं बताया कि किस स्टेट में ये मौजूद है, जल्दी से मुझे टाइप करके बता दीजिएगा कि यह किस स्टेट में मौजूद है, ये भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट आपके लिए बनता है। इसके बारे में एक और पॉइंट यहाँ पर याद रखना है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है आ, कि मलिक अंबर नाम का एक व्यक्ति है, मुझे नाम इनका याद नहीं हो रहा था तो मैंने लिख लिया था। मलिक अंबर नाम याद रखने का प्रयास कीजिएगा, मलिक अंबर। और रायगढ़ फोर्ट आपका ये बनता है, रायगढ़ जिला बनता है, वहां पर ये फोर्ट आपका मौजूद है। स्टेट आपका बनता है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र राज्य के रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में ये आपका मौजूद है। ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है, इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनेगा। इतनी बात समझ में आ गई। जंजीरा किला, इसे जजीरा शब्द से लिया गया है, ये पॉइंट आप लोग याद रखेंगे। चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। मलिक अंबर याद रखिएगा, अहमदनगर के सुल्तान के लिए, अहमदनगर के सुल्तान के लिए मलिक अंबर नाम के मंत्री ने यह किला अब बनाया था। ये किला बहुत ही मजबूत किला था और ये समुद्र में किसी भी तरह के आक्रमण को झेलने में भी आपका सक्षम था। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, आपने सभी ने विलियम शेक्सपियर का नाम तो सभी ने सुना है, उनके बहुत सारे प्लेस भी आप लोगों ने पढ़े होंगे, बहुत सारे नाटकों के बारे में भी आपने सुना होगा। आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन में यह बताना है कि विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया सबसे लंबा नाटक कौन सा है। What is the longest play written by William Shakespeare? Othello, Coriolanus, Richard the Third या फिर हैमलेट? बताइए करेक्ट आंसर क्या बनेगा।
शाहिद, शाहिद कपूर की एक फिल्म आई थी, शाहिद कपूर की एक फिल्म आई थी काफी दिनों पहले, उस फिल्म का नाम था हैदर। उस फिल्म का नाम था हैदर, आपने देखा होगा शाहिद कपूर की एक फिल्म आई थी, उस फिल्म का नाम था आपका हैदर। हैदर फिल्म की, की जो कहानी है वो विलियम शेक्सपियर के एक प्ले से ही आपकी ली गई है, जिसका करेक्ट यहाँ पर बनता है answer option number four Hamlet. Hamlet की बात करते हैं तो हैमलेट जो आपका प्ले बनता है इसमें करीब करीब तीन तीस हजार शब्द आपके शामिल हैं। विलियम शेक्सपियर जो कि इंग्लैंड के एक जाने माने इंग्लिश के राइटर हुआ करते थे, विलियम शेक्सपियर साहब, ठीक है, रोमियो जूलियट आपको याद ही होगा। तीस हजार से भी ज़्यादा शब्दों का इस्तेमाल किया गया हैमलेट प्ले में, जो कि विलियम शेक्सपियर का सबसे लंबा प्ले यहाँ पर बनता है, ऑप्शन नंबर फोर। मैं यहाँ पर सही बात कह रहा हूँ ना कि शाहिद कपूर की जो मूवी आई थी हैदर, उस मूवी की जो कहानी थी वो हैमलेट से ही ली गई थी। अगर मुझे मैं सही हूँ तो एक बार यस लिख के सभी लोग बता दीजिएगा। क्लास, क्लास को लाइक करते हुए भी चलिएगा, क्लास को यहाँ पर थम्स अप कर दीजिएगा। अगर कुछ नया सीखने को मिले तो ज़रूर क्लास को लाइक करें सभी विद्यार्थी जितने भी लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं। इसके अलावा आप सभी इस क्लास की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते होंगे, ये मुझे मालूम है, तो इसकी पीडीएफ आपको एक ही टेलीग्राम चैनल पर मिल सकती है। उस टेलीग्राम चैनल का नाम है ankit gupta gk। Ankit Gupta मेरा नाम है, gk मेरा काम है। तो ankit gupta gk आपको कैपिटल लेटर्स में टाइप करना है टेलीग्राम पर और उस चैनल से जुड़ जाना है। इस क्लास के अंत में मैं जो पीडीएफ है वो आपको वहां पर शेयर कर दूंगा, पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा। इनमें से किस राज्य की राजधानी सबसे पूर्व में स्थित है? अब यहां पर नानी याद आ जाएगी आधों को कि सर सबसे पूर्व का क्या मतलब है। आधे अपना सिर खुजाएंगे, आधे दिमाग घुमाएंगे और बताओ कि फिर यहां पर सबसे पूर्व में मतलब कि ईस्ट की बात कर रहा हूं, ईस्ट का मतलब है आपका नॉर्थ ईस्ट की तरफ, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम है, असम है, उसकी तरफ। अब ये सभी के सभी राज्य सर आपके नॉर्थ ईस्ट में है। अब इतना दिमाग हमारे दिमाग में नहीं आ रहा है कि अरुणाचल प्रदेश सबसे ईस्ट में है, नागालैंड है, मणिपुर है या मिजोरम है। और अगर हमें ये भी याद हो तो हमें ये नहीं याद है कि इनमें से किसकी राजधानी की लोकेशन सबसे ईस्ट में पड़ती है। और मैं आपको अभी दावे से लिखकर कह सकता हूं कि 99% लोग इस कॉन्सेप्ट को ना तो याद कर पाते हैं क्योंकि वो केवल रटने पर बिलीव करते हैं। जब तक रटने पर बिलीव करोगे ना, question answer next, question answer next, question answer next, समझोगे नहीं ना ज्योग्राफी को तो कुछ समझ में नहीं आने वाला। ssc का एग्जाम हो, आईएएस पीसीएस का एग्जाम हो, स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो, इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लॉजिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 99% लोग गलत आंसर यहां पर टाइप कर रहे हैं। मैं पहले बता देता हूं, जितने भी लोग अरुणाचल प्रदेश आंसर कर रहे हैं सब के सब गलत हैं, क्योंकि यहां पर राजधानी पूछी गई है, राज्य नहीं पूछा गया। और जब तक भारत का नक्शा याद नहीं होगा ना, ऐसे क्वेश्चन का आंसर जिंदगी में नहीं कर पाओगे। ये मेरे से लिख के ले लो। क्यों? क्योंकि आप लोग करते क्या हो, आप लोग यही करते हो कि आप लोग सीधा क्वेश्चन को उठाते हो और उसको पढ़ते हो, बस क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर। कभी समझने का भी प्रयास किया करो मेरे दोस्तों। करेक्ट आंसर यहां पर बनेगा नागालैंड। प्रज्ञा त्रिपाठी ने सही जवाब दिया था। प्रज्ञा त्रिपाठी के अलावा अगर मैं यहां पर देखता हूं और कितने लोगों ने सही जवाब दिया है, तो काफी लोगों ने यहां पर सही जवाब दिया है, लेकिन शुरुआत में 90% लोगों ने, 99% परसेंट लोगों ने बिल्कुल गलत जवाब दिया था। अब इसको मैं मैप के माध्यम से समझा रहा हूं, अब ध्यान से समझ लेना कैसा है क्वेश्चन, और इस तरह के क्वेश्चन आपके ssc के एग्जाम में ही देखने को मिलते हैं। अरे आईएएस पीसीएस तो छोड़ो, ssc में भी ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, तो एक क्वेश्चन नहीं हिलने वाला। इसलिए मैं कहता हूं ज्योग्राफी पढ़ना आसान नहीं है, ज्योग्राफी समझना आसान नहीं है, मैप प्रैक्टिस होनी चाहिए। सब लोग यहां पर परचेज कर लेना, एक तारीख से कोर्स शुरू हो रहा है इंडियन ज्योग्राफी का। आप यहां पर ध्यान से समझना, सबसे ईस्ट में ये सारे के सारे राज्य आपकी ईस्ट में है। ये है आपका अरुणाचल प्रदेश, ये रहा अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के नीचे ये रहा नागालैंड, नागालैंड के बाद ये रहा आपका मणिपुर, मणिपुर के बाद ये रहा आपका मिजोरम, ये रहा आपका त्रिपुरा, ये रहा आपका क्या मेघालय स्टेट, ये रहा आपका सिक्किम स्टेट। इतनी बात तो सबको समझ में आ गई। ठीक है, यहाँ पर मैंने एक और इमेज अलग से लगाई हुई है। इस इमेज में आप देख सकते हैं कि अरुणाचल प्रदेश की जो राजधानी है ईटानगर, वो यहाँ कहीं आपकी मौजूद है। कहाँ है? यहाँ कहीं। अब सबसे ईस्ट में कौन सा होगा? अब यहाँ पर देखो, ये वाला जो स्टेट है वो सबसे ईस्ट में आता है, ये वाला स्टेट आपका बनता है नागालैंड, और ये वाला स्टेट आपका बनता है मणिपुर, ये वाला स्टेट आपका बनता है मिजोरम। तो सबसे ईस्ट में कौन सा स्टेट आ रहा है? सबसे ईस्ट में आ रहा है सर नागालैंड, और नागालैंड की जो राजधानी बनती है क्या बनती है? नागालैंड की राजधानी क्या बनती है? राजधानियां याद हैं, आप वो भी दिमाग से स्किप कर दी। ये देखिए आप, राजधानी पूछी गई थी अरुणाचल प्रदेश की, तो राजधानी अरुणाचल प्रदेश की सबसे ईस्ट में नहीं है। सबसे ईस्ट में जो स्टेट बनता है, वैसे तो सबसे ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश ही है, सबसे ईस्ट में तो अरुणाचल प्रदेश ही है, है कि नहीं सबसे ईस्ट में? लेकिन इसकी राजधानी नहीं है सबसे ईस्ट में। सबसे ईस्ट में अगर हम लोग राजधानी के हिसाब से चलेंगे तो नागालैंड राज्य यहां पर सही जवाब बन जाएगा। ये कॉन्सेप्ट समझ में आया हो तो एक बार यस लिखकर बता देना। इसी तरह से geography, map based geography, picture wise geography और कॉन्सेप्ट वाइज ज्योग्राफी मैं टीच करने वाला हूं। एक जून से मेरा प्लस कोर्स शुरू हो रहा है। अट्ठारह दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं केवल और केवल इंडियन ज्योग्राफी, और उसके बाद पढ़ेंगे अट्ठारह दिन वर्ल्ड ज्योग्राफी। छत्तीस दिनों का ज्योग्राफी का कोर्स है, एक बार कंप्लीट कर लिया तो ज्योग्राफी के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ज्वाइन जरूर करें जितने भी लोगों की वीक है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा। Very good Doraemon, Kohima, Manipur, Imphal, Mizoram, Aizawl, ये सबको आपको याद रखना है। असम दिसपुर, सिक्किम गंगटोक। भारत में सबसे पहली मुस्लिम महिला प्रधानमंत्री किस राज्य में बनी थी? सर नहीं पता, मैं अभी बता देता हूं, नहीं पता। देखते हैं कितने लोग सीधा आंसर टाइप करके बताओ तुरंत के तुरंत। देखते हैं सबसे पांच सेकंड के अंदर कौन आंसर टाइप करता है, क्योंकि पांच सेकंड के बाद अगर आंसर टाइप किया तो मैं मान लूंगा कि आपने सर्च करके टाइप किया है। अरे दस सेकंड ले लो, क्योंकि सर्च करने में टाइप करने में ही दस सेकंड गुजर जाएंगे। अगर दस सेकंड के अंदर किसी ने आंसर कर दिया ना ज्योग्राफी क्लियर नहीं होती सविता यादव जी, तो अनअकैडमी पर एक तारीख से मेरा जो प्लस कोर्स आ रहा है इंडियन ज्योग्राफी वर्ल्ड ज्योग्राफी का, उसको ज्वाइन कर लीजिए। एक बार आपने एक महीने पूरा ज्योग्राफी को दे दिया, क्योंकि 18 दिन इंडियन ज्योग्राफी 18 दिन वर्ल्ड ज्योग्राफी मैं वहां पर चलाऊंगा। अनअकैडमी का प्लेटफॉर्म आप लोग भी जानते हैं कितना बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, सारी चीजें क्लियर होंगी, भरोसा रखिए और प्लस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिएगा। अनअकैडमी पर जाकर ssc सेक्शन में आपको मेरा प्रोफाइल मिल जाएगा, एनरोल करा लीजिएगा अपने आप को, कम से कम वन ईयर का या सिक्स मंथ का अपना जो सब्सक्रिप्शन है वो ले लीजिएगा और फिर पढ़ना शुरू कर दीजिएगा। एक तारीख से क्लास शुरू हो रही है, 10 से 11 ये लाइव क्लास होगी, 10 से 11 प्रतिदिन आपकी इंडियन ज्योग्राफी क्लास चलेगी, एक घंटा। Concept wise, topic wise, basic to high discuss करूंगा। किसी का आंसर नहीं आया भाई, किसी का आंसर नहीं आया अभी तक। अभी तक अगर मैं बात यहां पर करता हूं तो किसी का आंसर यहां पर देखने को नहीं मिला है। भारत की सबसे पहली मुस्लिम महिला प्रधानमंत्री, मैं राज्य का नाम यहां पर लिख देता हूं, राज्य का नाम बनता है असम स्टेट। राज्य का नाम क्या बनता है? असम स्टेट यहां पर आंसर बनता है। और नाम मैं बता देता हूं अनवरा, नाम थोड़ा सा अजीब है, लिख लीजिएगा, अनवरा तैमूर। तैमूर तो तुरंत दिमाग में आ जाएगा, अनवरा तैमूर जी। ये पहली चीफ मिनिस्टर थी जो कि मुस्लिम चीफ मिनिस्टर थी। आधों के कान से धुआं निकल आया होगा। ये पहली मुस्लिम चीफ मिनिस्टर थी। इन्होंने, अगर मैं बात करता हूं असम में 1980 में ये असम की पहली चीफ मिनिस्टर बनी, असम की पहली फीमेल मुस्लिम चीफ मिनिस्टर बनती, बनी थी। तो करेक्ट आंसर यहां पर होगा ऑप्शन नंबर फोर। यहां पर एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि भारत की पहली चीफ मिनिस्टर या भारत की पहली फीमेल चीफ मिनिस्टर, यहां पर मुस्लिम हिंदू से मतलब नहीं है। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत की पहली फीमेल चीफ मिनिस्टर का नाम क्या होगा, जब तक आंसर नहीं आता मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। ये फीमेल चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश की फीमेल चीफ मिनिस्टर बनी थी, बनी थी 1967 में, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाता है भारत की पहली फीमेल गवर्नर, तो आंसर ये भी उत्तर प्रदेश ही होगा। उत्तर प्रदेश की गवर्नर बनी थी सरोजनी नायडू जी। ये भारत की पहली फीमेल गवर्नर बनती हैं किसी भी राज्य की। पहली मुस्लिम female chief minister Anwara Taimur ji, Assam राज्य में 1980। पहली chief minister, female chief minister पहली, तो 1967 में, 1967 में उत्तर प्रदेश में बनी थी सुचेता कृपलानी। क्या बनी थी? सुचेता कृपलानी। जो तीन क्वेश्चन डन। सुचेता कृपलानी भारत की पहली female chief minister Uttar Pradesh 1967। Bharat की पहली मुस्लिम female chief minister Anwara Taimur ji, Assam राज्य 1980। भारत की पहली मुस्लिम, भारत की पहली गवर्नर की बात हम लोग यहां पर करते हैं, चीफ मिनिस्टर, भारत की पहली फीमेल गवर्नर तो सरोजिनी नायडू बनी थी उत्तर प्रदेश। अब मैं यहाँ पर यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछता हूं कि दुनिया की पहली प्राइम मिनिस्टर या दुनिया की पहली prime minister, female prime minister कौन बनी थी, किस कंट्री में बनी थी? टाइप करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। दुनिया की पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर किस कंट्री में, उनका नाम और कंट्री का नाम टाइप करके बता दीजिएगा। अगर पूछा यह जाता है कि सभी मुस्लिम राष्ट्रों में, सभी मुस्लिम देशों में सबसे पहली मुस्लिम, सबसे ये वर्ल्ड नॉलेज हो गई या वर्ल्ड gk हो जाएगी, Muslim prime minister of any country, of any Muslim country, किसी भी मुस्लिम देश की पहली महिला मुस्लिम प्रधानमंत्री तो बनती हैं बेनजीर भुट्टो, कहां पर? पाकिस्तान की, याद रखिएगा। और श्रीलंका की बनती हैं श्री भंडार नायके जी, ये दुनिया की पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर आपकी बनती हैं। बेनजीर भुट्टो आपकी बनती हैं दुनिया की पहली मुस्लिम प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की, याद रखिएगा। इनकी आत्मकथा भी बनती है, बेनजीर भुट्टो की आत्मकथा बनती है the daughter of destiny, note कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, किस एथलीट को ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है? इस एथलीट का जो संबंध है वो असम राज्य से है, ये भी याद रखिएगा। इनका संबंध असम राज्य से है और भारत की जानी मानी स्प्रिंटर है, मतलब कि धावक हैं, रनर हैं। करेक्ट आंसर बनता है ऑप्शन नंबर टू हिमा दास। अभी हाल ही में इनके द्वारा कई अलग अलग कीर्तिमान, कई अलग अलग रिकॉर्ड इनके द्वारा बनाए गए। अगला प्रश्न आप सभी के सामने। हाँ, भारत की पहली और आखिरी महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ही हैं। इंदिरा गांधी के अलावा और कोई अभी तक फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी ही नहीं है। पानीपत के पहले दो युद्ध किस सदी में लड़े गए थे, मतलब किस सेंचुरी में लड़े गए थे? अब नानी याद आ जाएगी, मैंने कहा था ना, पंद्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में, अठारहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी में। आपकी थोड़ी सी मैं मदद कर देता हूं। पानीपत का पहला युद्ध हुआ था 1526 में, पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था 1556 में, पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था 1761 में। अब पानीपत के शुरुआती दो युद्ध किस सदी में हुए थे? पंद्रहवीं शताब्दी, सोलहवीं शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी। अरे भैया तुम लोग को यह भी नहीं पता होता कि शताब्दी कैसे कैलकुलेट करते हैं। एक बात बताओ <laughs> एक बात बताओ कि मान लो ग्यारह ग्यारहवा ओवर चल रहा है और ग्यारहवें ओवर की दो गेंदें फेंक चुकी हैं, तो ऐसे लिखकर आता है ना कि 11.2 ओवर, ऐसे लिख के आता है क्रिकेट के मैच में। अगर 11 ओवर और दो गेंदें फेंक चुकी हैं तो ये कौन सा ओवर चल रहा है? ये बारहवां ओवर चल रहा है। ग्यारहवां ओवर कंप्लीट हो चुका है, बारहवें ओवर की दो गेंदें फेंकी जा चुकी हैं। समझ आ गया? ओके। अब अगर मैं यहां पर बात करता हूं, सही जवाब बनेगा सोलहवीं शताब्दी, क्योंकि यार एक बात बताओ, पंद्रह पंद्रहवीं शताब्दी तो आपकी पंद्रह सौ तक आते आते खत्म हो गई ना, 1500 के बाद जो भी ईयर आएगा वो 16वीं शताब्दी की स्टार्टिंग है, और 16वीं शताब्दी खत्म हो जाएगी 1600 पे आकर, और 1650 में कौन सी शताब्दी चल रही है, तो 1650 में आपकी 17वीं शताब्दी के 50 साल हो चुके हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर 2। तुम लोग शताब्दी भी कैलकुलेट नहीं कर पाते हो यार। पसंद आ रहा है सेशन तो एक बार यस लिखकर बताइएगा। वीडियो को सभी लोग लाइक करेंगे, 600 के आसपास विद्यार्थी देख रहे हैं। नया सीखा है तो गुरु दक्षिणा के तौर पर सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर कर देना। ankit gupta gk कैपिटल लेटर्स में डालना, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, इस क्लास की जो पीडीएफ है वहीं पर मिलेगी। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, कान से धुआं निकल आएगा। तुम लोग वही पुराने पढ़े पढ़ाए क्वेश्चन पढ़ते रहते हो, आसान प्रैक्टिस करते रहते हो। एक बार हार्ड प्रैक्टिस करके देखो, एक बार हार्ड प्रैक्टिस हो जाएगी ना तो आसान प्रैक्टिस ना बच्चों वाली प्रैक्टिस लगेगी। इसलिए कहता हूं ज्योग्राफी का कोर्स ज्वाइन करो, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट्स आपको हम लोग वहां पर डिस्कस करेंगे, टॉपिक वाइज क्लास चलेगी। अगर आपने अभी तक आपकी ज्योग्राफी वीक है, अभी तक आप कई बार ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट नहीं समझ पाते हैं, तो आपको ये कोर्स ज्वाइन करना चाहिए। 1 जून से एक कोर्स शुरू हो रहा है अनअकैडमी पर। आप अनअकैडमी पर जाकर अंकित गुप्ता सर्च कर सकते हैं ssc सेक्शन में, और वहां पर जाकर 1 जून से आपका कोर्स शुरू होगा। 18 दिन इंडियन ज्योग्राफी अलग पढ़ाऊंगा, 18 दिन वर्ल्ड ज्योग्राफी अलग पढ़ाऊंगा, टोटल 36 दिन ज्योग्राफी चलेगी। महीने भर का पैकेज का जो फीस बनती है महीने भर की, वो बनती है 450 रुपये 12 महीने के लिए, तो ये बनता है 5400 रुपये का अमाउंट। 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। अगर आप एक महीने की कहीं कोचिंग भी करते हैं तो 500 से 1000 रुपये आपकी मिनिमम फीस लगती है। मात्र महीने भर की फीस है 450 रुपये, 12 महीने की फीस आपको बनेगी 5400 रुपये के आसपास। कोर्स में एनरोलमेंट करा लें, 1 तारीख से पहली क्लास से डिस्कस करना शुरू करें, पहली क्लास से यहाँ पर पढ़ना शुरू करें। यहाँ पर सही जवाब बनता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, नए पत्ते। इसके अलावा परिमल, ये सब किसकी, अ, जानी मानी कृतियां हैं या जानी मानी, अ, रचे-, रचनाएं हैं? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचनाएं हैं। वरदे वीणा वादनी वरदे, ये बहुत ही सुंदर ये सरस्वती वंदना है, ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के द्वारा रचित है। नोट कर लेना नोटबुक में। अगला प्रश्न आसान है, अब ये नहीं कि हर क्वेश्चन में ही धुआं निकालेंगे, कुछ क्वेश्चन में धुआं नहीं भी निकालेंगे। लोटस टेम्पल ये कहाँ है? दिल्ली में मौजूद है। ये उपासना गृह किस धर्म का है? Which religion belongs to the Lotus Temple worship house? ये बहाई धर्म का है, जिसे बोहाई धर्म भी कहते हैं, या फिर यहाँ पर ये ईसाई धर्म से है, जैन धर्म से है, या फिर बौद्ध धर्म से संबंधित है। जल्दी से मुझे टाइप करके यहाँ पर बताइएगा। हाँ, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगर ज्योग्राफी वीक है तभी कोर्स ज्वाइन कीजिएगा, हिस्ट्री वीक है तब भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। 1 जून से ज्योग्राफी शुरू कर रहे हैं, उसके बाद जुलाई के महीने में आपकी हिस्ट्री शुरू हो जाएगी।
मेरा टीचिंग, मेरी बातें समझ आती हैं। अगर मैं यहाँ पर आपको फ्री में यूट्यूब पर इतना बेहतरीन पढ़ा रहा हूँ तो आप सोचिए कि पेड क्लास में जो कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगा, जो टॉपिक वाइज आपको मैं क्लास प्रोवाइड कराऊंगा, वो और बेहतरीन होगी। और अनअकैडमी का जो एप्लीकेशन है उसमें लर्निंग यूज़र इंटरफेस बहुत ही बेहतरीन है, आपको सब कुछ सीखने को मिलेगा। हर क्लास की पीडीएफ भी मिलेगी, नोट्स भी मिलेंगे और वो क्लासेज आपकी ऑफलाइन मोड में सेव हो जाएंगे। आप जब चाहे उनको वहाँ पर क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। हर तीन क्लास के बाद मैंने एक डाउट सेशन भी रखा है। उस डाउट सेशन में पिछले क्लास के सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं और जो भी डाउट्स हैं वो भी मैं क्लियर करूंगा। तो आपकी ए टू जेड पढ़ाई हो जाएगी चार सौ रुपये पचास, चार सौ पचास रुपये प्रति महीना में। करेक्ट आंसर पर बनता है बोहाई धर्म से संबंधित है आपका लोटस टेम्पल। अगला प्रश्न, ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है यार, ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है। अब आधों को लगेगा सर ये क्या क्वेश्चन है यार, ये ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। माधुरी दीक्षित की एक फिल्म है जिसका नाम है बकेट लिस्ट। यह किस भाषा में बनी उनकी पहली फिल्म है? Madhuri Dixit Bucket List is her first film in which language? English, Hindi, Marathi and Telugu. मरा अगर मैं बात करता हूँ माधुरी दीक्षित की तो बहुत ही फेमस एक फिल्म एक्ट्रेस हैं, ये तो आप लोग जानते ही हैं। इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि एग्जाम में पूछा गया था कि जैकलीन फर्नांडिस, ये एक जानी मानी फिल्म अभिनेत्री हैं। जैकलीन फर्नांडिस ये किस कंट्री से बिलोंग करती हैं, किस कंट्री की नागरिक हैं या किस कंट्री में इनका जन्म हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था श्रीलंका में। इसी तरह से एक और क्वेश्चन ssc के एग्जाम में पूछा गया था कि आलिया भट्ट एक जानी मानी अभिनेत्री हैं और आलिया भट्ट के पास किस देश की नागरिकता है? तो इनके पास ब्रिटेन की नागरिकता है। इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिए जाते हैं। इनमें से किस अभिनेता का संबंध इलाहाबाद से है या फिर प्रयागराज से है? तो अमिताभ बच्चन साहब का जो संबंध है वो इलाहाबाद या प्रयागराज से है। इलाहाबाद को प्रधानमंत्रियों का शहर भी कहते हैं, सिटी ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स भी कहा जाता है, क्योंकि भारत के सात प्रधानमंत्री या तो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली आपके किससे संबंधित हैं, वो आपके इलाहाबाद से ही संबंधित हैं। ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ तक सारी बातें क्लियर रहीं। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री मराठी। अगर आपको इसकी जानकारी नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको नोट कर लीजिएगा, अलग से याद रखने का प्रयास कीजिएगा। जरा मुझे एक और बात बताइए, भारतीय सिनेमा में, भारतीय सिनेमा में जो सबसे बड़ा अवार्ड होता है वो उस अवार्ड को किस नाम से जाना जाता है? भारतीय सिनेमा का सबसे बड़ा अवार्ड जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए दिया जाता है वो कौन सा अवार्ड होता है? टाइप करके कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने, भारतीय सिनेमा का सबसे बड़ा जो अवार्ड होता है वो धुंधीराज गोविंद फाल्के, जिन्हें हम लोग दादा साहब फाल्के के नाम से भी जानते हैं। राजा हरिश्चंद्र मूवी इन्होंने ही बनाई थी, भारत की पहली मूवी मानी जाती है। इसका स्क्रीनिंग, इसकी स्क्रीनिंग हुई थी मुंबई में। तो दादा साहब फाल्के अवार्ड भारत का सबसे बड़ा सिनेमा जगत का अवार्ड माना जाता है, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न, वैज्ञानिकों के द्वारा हर तेंदुए की अलग पहचान के लिए इनमें से किसका उपयोग किया जाता है? Which of the following is used by the scientist for different identification of each leopard? पंजों के निशान से हम लेपर्ड्स को जान लेते हैं, या फिर धब्बों से जान लेते हैं, या फिर टेल उसकी पूंछ से हर लेपर्ड की अलग-अलग पहचान होती है, या उसकी मूंछ से हर लेपर्ड की अलग-अलग पहचान होती है। इस क्वेश्चन का आंसर जैसे ही टाइप कर दें तो उसके बाद मुझे बताइएगा कि भारत में स्नो लेपर्ड्स यानी कि जो हिम तेंदुआ होता है, भारत में स्नो लेपर्ड सबसे ज़्यादा सबसे अधिक संख्या में किस नेशनल पार्क में पाए जाते हैं? एक क्वेश्चन तो ये बनेगा। और स्नो लेपर्ड किस राज्य का स्टेट एनिमल बनता है, दूसरा क्वेश्चन ये बनेगा। स्नो लेपर्ड किस राज्य का स्टेट एनिमल बनता है, दूसरा क्वेश्चन। तो स्टैटिक gk भी मैं तैयार कराऊंगा, टेंशन नॉट, फिकर नॉट। करेक्ट आंसर धब्बे होगा, स्पॉट्स होगा। Option number two here is the right answer. नहीं, पंजों के निशान से दूसरे जानवरों के होते हैं, लेकिन, अ, तेंदुओं को आइडेंटिफाई करने के लिए धब्बे मुख्यतः यूज आपके यहाँ पर किए जाते हैं। तो जो स्पॉट होते हैं, क्योंकि उनकी स्किन के जितने भी अलग-अलग आपके लेपर्ड्स होते हैं उनके धब्बे अलग-अलग होते हैं, इस हिसाब से अंदाजा लगाया जाता है। अब मैं बात करता हूं स्नो लेपर्ड कहां पर पाया जाता है। तो स्नो लेपर्ड आपका किस नेशनल पार्क में अधिकतम पाए जाते हैं? तो हेमिस नेशनल पार्क का नाम आपने सुना होगा। हेमिस नेशनल पार्क भारत की लद्दाख यूनियन टेरिटरी में मौजूद है। ये भारत का सबसे बड़ा यानी कि लार्जेस्ट नेशनल पार्क बनता है। भारत का सबसे बड़ा national park Hemis national park बनता है। चवालीस सौ स्क्वायर किलोमीटर से भी ज्यादा का इसका एरिया आपका बनता है, ये याद रखिएगा। ये लद्दाख यूनियन टेरिटरी में है। जबकि स्टेट एनिमल बनता है स्नो लेपर्ड किस राज्य का? ये हिमाचल प्रदेश का बनता है। अफगानिस्तान का ये नेशनल एनिमल बनता है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने ये रहा, मुझे बताइए करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या बनेगा। मुझे लगता है तुम लोग समझ जाओगे यार, नहीं समझोगे, नहीं समझोगे, नहीं समझोगे। मुझे लग रहा था कि इमेज में आंसर ना दिया हो। तिराना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम किस भारतीय नागरिक के नाम पर है? Which Indian citizen is named after Tirana International Airport? C V Raman के नाम पर, महात्मा गांधी जी के नाम पर, मदर टेरेसा जी के नाम पर या रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पर। इमेज में केवल ये दिखाया गया है कि तिराना कहां पर मौजूद है। एक्चुअली तिराना राजधानी बनती है अल्बानिया नाम के कंट्री की। अल्बानिया नाम के कंट्री की राजधानी बनती है आपकी तिराना। अल्बानिया आप देख सकते हैं ग्रीस है, मैसिडोनिया है, कोसोवो है और इसके अलावा मॉन्ट्रियागो है, इन सबसे घिरा हुआ है। इटली यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर आपका अल्बानिया देश मौजूद है। अल्बानिया देश की राजधानी बनती है तिराना, याद रखिएगा। और यहाँ पर जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका नाम 2001 में, यहाँ के इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम 2001 में कर दिया गया था मदर टेरेसा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है। मदर टेरेसा जी की बात करते हैं, इन्हें नोबेल शांति पीस यानी कि शांति का पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार मिल चुका है। कब? 1979 में। रविन्द्रनाथ टैगोर जी को साहित्य यानी कि लिटरेचर को नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में किस रचना के लिए? गीतांजलि के लिए। महात्मा गांधी को कभी भी कोई भी नोबेल प्राइज आपका नहीं दिया गया। सीवी रमन साहब को यहाँ पर फिजिक्स का फिजिक्स का नोबेल प्राइज दिया जा चुका है और फिजिक्स का नोबेल प्राइज इन्हें दिया गया था 1930 में, 1930 में। सीवी रमन साहब के द्वारा रमन इफेक्ट्स की खोज की गई थी। रमन इफेक्ट्स की खोज की गई थी सीवी रमन साहब के द्वारा 28 फरवरी के दिन, इसलिए 28 फरवरी को हमारे देश में मनाया जाता है नेशनल साइंस डे। अगला प्रश्न आप सभी के सामने। मैं आप सभी के कमेंट्स पर नज़र बना के रखे हूँ, जब मैं पढ़ाता हूँ तब तो नहीं देखता, लेकिन पढ़ाने के बाद एक एक कमेंट में देखता हूँ। हाँ, शांति का नोबेल प्राइज मदर टेरेसा, बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, किस देश के राष्ट्रीय ध्वज पर सबसे ज्यादा सितारे होते हैं? Which country has become the highest star on the national flag? USA, Brazil, Australia, New Zealand. बताइए करेक्ट आंसर क्या बनेगा? हाँ, एक साल बाद, बिल्कुल रानी कुमारी जी सही कहा, 1979 में नोबेल पीस प्राइज दिया गया और 1980 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और 29 अगर मैं बात करता हूँ 28 फेब ये भारत में नेशनल साइंस डे के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर बनेगा, अरे पाकिस्तान नहीं है, कौन है पाकिस्तान? पाकिस्तान के झंडे में मात्र एक सितारा है और पाकिस्तान यहाँ पर ऑप्शन में भी नहीं है। तुम लोग ना यार, करेक्ट आंसर की यहाँ पर बात करते हैं तो अमेरिका यहाँ पर सही जवाब होगा। और यहाँ पर देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, यहाँ पर अमेरिका के झंडे में टोटल जो स्टार्स होते हैं वो 50 होते हैं, क्योंकि अमेरिका में राज्यों की कुल संख्या 50 है, यानी कि अमेरिका के झंडे में 50 सितारे अमेरिका के 50 राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर झंडे की। ये जो ग्रीन कलर का झंडा आपको नजर आ रहा है ये ब्राजील कंट्री का झंडा है और ब्राजील कंट्री के झंडे में टोटल 27 स्टार्स हैं, आपको नजर नहीं आएंगे, छोटे छोटे स्टार्स आपके यहाँ पर मौजूद हैं। तो कुल 27 सितारे अमेरिका के बाद 27 सितारे हैं ब्राजील के झंडे में। अब यहाँ पर ये दो झंडे आपके मौजूद हैं, झंडा नंबर ए है और झंडा नंबर बी है। चलो देख लेते हैं तुम लोग कितने अवेयर हो। झंडा नंबर ए और झंडा नंबर बी में से बताओ कि इनमें से न्यूजीलैंड का झंडा कौन सा है। जल्दी से टाइप करके तुरंत के तुरंत कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। झंडा नंबर ए, झंडा नंबर बी दिखने में दोनों एक से ही लग रहे हैं। मैंने आपसे पूछा है कि इन दोनों ही झंडों में से जिसमें यूनियन जैक भी लगा हुआ है, तीन तीन चार चार सितारे बने हुए हैं, ए नंबर का फ्लैग, बी नंबर का फ्लैग, इनमें से न्यूजीलैंड का फ्लैग कौन सा है? जल्दी से टाइप करो यार। तुम लोग बस वही रट्टू तोता वाली चीजें पढ़ते रहते हो, ये चीजें भी समझा करो। इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिलते हैं। ये क्वेश्चन आपकी नॉलेज का दायरा भी बढ़ाएंगे, एग्जाम में मदद भी करेंगे और आपकी चहुमुखी, आपका चहुमुखी विकास करेंगे। 360 डिग्री नॉलेज ये वीडियो आपको देगा। बताओ जरा, ए और बी, न्यूजीलैंड का फ्लैग, न्यूजीलैंड का फ्लैग पूछा है मैंने, अमेरिका ऑस्ट्रेलिया का नहीं। हा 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 मैं सफल हो गया क्योंकि मैक्सिमम लोगों ने यहां पर गलत आंसर दिए हैं। यहां पर सही जवाब की बात कर लेते हैं तो ऑप्शन नंबर ए जो ये वाला झंडा है ये आपका न्यूजीलैंड का झंडा है और ये वाला जो झंडा है बी नंबर का जो झंडा है वो आपका ऑस्ट्रेलिया का झंडा है। ऑस्ट्रेलिया के झंडे में टोटल जो सितारे हैं वो छः हैं, जबकि न्यूजीलैंड के झंडे में जो टोटल सितारे हैं वो आपके चार हैं। अमेरिका के झंडे में जो छः सितारे हैं वो अमेरिका के छः राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं, मतलब कि अमेरिका सॉरी ऑस्ट्रेलिया के छः राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। ऑस्ट्रेलिया के छह स्टेट्स को छह स्टार्स के तौर पर यहाँ पर दिखाया जाए। क्लियर होते हुए चल रहा है क्लास, तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा सभी लोग। अगर अभी तक लाइक नहीं किया है वीडियो को, कुछ नया सीखने को मिले तुरंत लाइक ठोकते हुए चलिएगा जितने भी विद्यार्थी यहाँ पर जुड़ते जा रहे हैं। अगला प्रश्न, किस नदी के किनारे पर गांधी जी ने किस नदी के किनारे पर गांधी जी ने 1917 में अपने आश्रम की स्थापना की थी और इसी जगह पर ऋषि दधीची ने प्राचीन समय में गुरुकुल भी स्थापित किया था, ऐसा माना जाता है। तो गांधी जी का आश्रम सबको पता है, गांधी जी का आश्रम जो है वो आपका साबरमती रिवर के किनारे मौजूद है। यहाँ पर हिंदी शब्द लीजिएगा, इंग्लिश को भूल जाइएगा, इंग्लिश यहाँ पर गलत है। अमृतसर, उदयपुर, उधमपुर ये गलत है। नर्मदा रिवर, माही रिवर, ताप्ती नदी, साबरमती, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है साबरमती रिवर के किनारे उन्होंने अपना साबरमती आश्रम बनाया था और प्राचीन काल में यही आश्रम ऋषि दधीची के द्वारा उनके गुरुकुल की जगह माना गया है। इनमें से किस जानवर का जो नाम होता है अपने रंग से उसको ये नाम दिया गया है? Which of these animal gets its name from its colour? Alligator, reindeer, Nilgiri tahr या फिर नील गाय। घड़ियाल का नाम, बारहसिंघा का नाम, नीलगिरी तहर का नाम और नील गाय का नाम, इन चारों जानवरों में से किस जानवर का जो नाम है वो उसको उसके रंग से मिलता है या उसके कलर की वजह से उसको ये नाम दिया जाता है। Mind blowing session Pragya Tripathi ji कह रही हैं, तो अच्छी बात है भाई, सबको माइंड ब्लोइंग लग रहा हो तो एक बार यस लिखकर लाइक कर देना यार, सभी लोग शेयर कर देना इसी तरह की नॉलेज के साथ। और इससे बेहतरीन नॉलेज, ये तो कुछ भी नहीं है, ये सब तो डिस्कस होता ही है अनअकैडमी पर। इसके अलावा भी अनअकैडमी पर टॉपिक वाइज क्लास स्टार्ट कर रहा हूं यार। अब आप सोचो कि टॉपिक वाइज जब मैं इंडियन ज्योग्राफी आपको टीच करना शुरू करूंगा तो कोई भी कॉन्सेप्ट आपका नहीं बचेगा। एक जून से क्लास शुरू हो रही है, एक जून से इंडियन ज्योग्राफी का बैच शुरू हो रहा है। इनरोलमेंट करा लीजिए। इनरोलमेंट की जो फीस है वो मिनिमम आपकी बनती है चार सौ पचास रुपये। इस फीस को महीने की ये फीस बनती है चार सौ पचास रुपये मिनिमम आपको वन मंथ के लिए देना है और बारह महीने के हिसाब से ये आप कोर्स परचेज कर सकते हैं। आप चाहें तो छः महीने का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं, अमाउंट और घट जाएगा। यहाँ पर करेक्ट आंसर जो बनता है वो बनता है आपका नील गाय। Option number four here is the right answer, नील गाय बिल्कुल सही जवाब है। नीलगिरी तहर की बात करते हैं तो तमिलनाडु का ये स्टेट एनिमल बनता है। बारहसिंघा स्टेट एनिमल बनता है उत्तर प्रदेश का और मध्य प्रदेश का। घड़ियाल स्टेट एनिमल कहीं का नहीं बनता। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में क्रिकेटरों में से कौन सा क्रिकेटर भारतीय क्रिकेट टीम का कभी भी कोच नहीं रहा? Which cricketer hasn't uh, has not been the coach of Indian cricket team? Greg Chappell, Anil Kumble, Gary Kirsten, Sourav Ganguly. कभी भी सौरव गांगुली साहब भारतीय क्रिकेट टीम के कोच नहीं रहे, सही जवाब यही होगा। ग्रेग चैपल, अनिल कुंबले साहब भी कुछ समय के लिए भारतीय क्रिकेट टीम के कोच बने थे। सौरव गांगुली वर्तमान में बीसीसीआई बीसीसीआई के चेयरमैन बनते हैं, प्रेसिडेंट बनते हैं। याद रखिएगा बीसीसीआई का हेडक्वार्टर आपका बनता है मुंबई शहर का वानखेड़े स्टेडियम। अगला प्रश्न, हिंदी उपन्यास गुनाहों का देवता और सूरज का सातवां घोड़ा, ये इस किताबों के इन किताबों के लेखक कौन है? अगर आप इस क्वेश्चन को पहले भी कहीं पढ़े हैं तो बिल्कुल सही जवाब टाइप करना है और रिवीजन करना है यहां पर कि सही जवाब क्या बनेगा। Who is the author of the Hindi novels Gunahon Ka Devta and seventh horse of the sun, seventh horse of the sun. Correct answer यहां पर जो बनता है वो बनता है आपका Dharmveer Bharti. Option number two here is the right answer. Dharmveer Bharti के द्वारा लिखी गई ये किताबें हैं। अगला प्रश्न, भारत का कौन सा पड़ोसी देश आधिकारिक रूप से तमिल भाषा अपनाए हुए है या तमिल भाषा उसकी आधिकारिक भाषा बनती है? तो आप लोग समझ गए होंगे, तमिलनाडु से ही लगा हुआ है, बीच में मन्नार की खाड़ी है और पाक स्ट्रेट है। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर श्रीलंका कंट्री की। Option number three here is the right answer. Sri Lanka की जो आधिकारिक राजधानी है वो तमिल बनती है। अगला प्रश्न, इन पांच इन चारों के चारों ऑप्शंस में से किन पर्यटन स्थलों में से किसने अपने आसपास की पांच पहाड़ियों से अपना नाम प्राप्त किया है? पणजी का नाम उसके आसपास की पांच पहाड़ियों से पड़ा है, पंचकुला का नाम उसके आसपास की पांच पहाड़ियों से पड़ा है, पौंडीचेरी का नाम उसके आसपास की पांच पहाड़ियों से पड़ा है, या पंचगनी। पंचगनी की बात कर लेते हैं, ये महाराष्ट्र राज्य में मौजूद है और पंचगनी एक टूरिस्ट प्लेस है, इसका नाम उसके आसपास की पांच पहाड़ियों से पड़ा है, याद रखिएगा। पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? ही हा, ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है सर। पाकिस्तान के जो पहले गवर्नर जनरल थे उन्हीं की फोटो जो है वो पाकिस्तानी रुपया में आपको देखने को मिलती है। तो सर किसकी बात कर रहे हैं? हम यहाँ पर बात कर रहे हैं मोहम्मद अली जिन्ना की, जिन्हें पाकिस्तान का फाउंडर भी यहाँ पर कहा जाता है। चलो भैया, आज की क्लास तो हम लोग यहीं पर समाप्त करेंगे, लेकिन मैं आपको, अगर मेरी क्लास आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ये तो बिल्कुल फ्री क्लास थी, कल भी सुबह 11 बजे 2 घंटे की फ्री क्लास अनअकैडमी पर चलने वाली है स्टैटिक gk की, वो क्लास बिल्कुल फ्री होगी। और क्रैश कोर्स है इंडियन ज्योग्राफी का जो कि 18 दिनों का है, और फिर इसके बाद 18 दिनों तक हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी डिस्कस करेंगे। इस क्रैश कोर्स में आप लोग इनरोलमेंट करा सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन से टॉपिक मैं यहाँ पर कवर कराऊंगा। इंडिया लोकेशन और size, physical features of India, Bharat का रिवर सिस्टम, और हर तीन टॉपिक के बाद एक मेरा डाउट सेशन भी रहेगा रात के 10 से 11 बजे के बीच में, क्योंकि इस टाइम पर कोई कहीं भी बिजी नहीं होता है। दिन भर से अगर आप कहीं जॉब भी करते हैं तो जॉब करने वाला व्यक्ति भी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकता है। और डाउट सेशन के बाद mountains of India, agriculture in India, transport system in India, और उसके बाद फिर से आपका एक डाउट सेशन होगा जिसमें मैं कुछ टीच नहीं करूंगा, आप सभी के डाउट्स, आप सभी के जो सवाल जवाब हैं वो वहां पर क्लियर करूंगा। Natural vegetation, minerals, energy and resources and dams in India, इसके फिर बाद एक घंटे का आपका डाउट सेशन रहेगा, एक क्लास आपकी डाउट सेशन रहेगी। सारी चीज़ों को टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे, एनसीईआरटी के लेवल से मैं लेकर चलूंगा और बिल्कुल हाई लेवल तक सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस करूंगा। इसके बाद नेशनल पार्क, सिटी, ट्राइब्स यानी कि जनजातियां, पासेस हैं, दर्रे हैं, वाटरफॉल हैं, झीलें हैं, नहरें हैं। और उसके बाद आपका gk वन लाइनर का एक सेशन होगा एक घंटे का, जिसमें बहुत सारे फैक्ट्स के हम लोग वन लाइनर के तौर पर देखेंगे। और उसके बाद दो घंटे का मेगा क्विज होगा। इंडियन ज्योग्राफी जब खत्म होगी तो दो घंटे का मेगा क्विज भी आयोजित किया जाएगा। और जिस दिन आपकी इंडियन ज्योग्राफी खत्म होगी उसके बाद 18 डेज का फिर से आपका क्रैश कोर्स लॉन्च हो जाएगा वर्ल्ड ज्योग्राफी का। जो लोग यहाँ पर सिक्स मंथ या फिर वन ईयर का सब्सक्रिप्शन ले लेंगे उन्हें दोबारा किसी और बैच में एनरोल कराने की जरूरत नहीं है, उन्हें दोबारा पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। एक साल तक मेरे जितने भी पेड कोर्सेज आएंगे, एक साल तक मेरे जितने भी आ, क्रैश कोर्स आएंगे, प्लस कोर्स आएंगे, उनको आप अवेल कर सकते हैं। बारह महीने का अगर आप कोर्स परचेज करते हैं तो हर महीने के हिसाब से आपको चार सौ पचास रुपये पे करने होंगे। बहुत कम अमाउंट है। किसी भी कोचिंग में जाकर भी एडमिशन लेते हो तो मिनिमम एक महीने के लिए हज़ार रुपये से कम पे नहीं करते। और ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, इसके अलावा पॉलिटी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी है, सब कुछ आपको पढ़ने को मिलेगा। तो मुझे नहीं लगता कि आपके लिए एक बुरी डील है। अगर ज़्यादा नहीं है तो छः महीने के लिए भी आप कोर्स का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। टारगेट टेन कोड आप वहाँ पर यूज़ करेंगे। टारगेट टेन कोड यूज़ करने से आप मेरे कोर्स में एनरोल हो जाएंगे। आप मेरे कोर्स के साथ आपका एनरोलमेंट हो जाएगा अनअकैडमी की एप्लीकेशन पर, और आपको मेरी सारी क्लासेस वहां पर मिलने लग जाएंगी, सारी पेड क्लासेस। फ्री क्लास तो आपकी चली रही है और फ्री क्लास कल भी है, कल दो घंटे है फ्री क्लास, कल दो घंटे फ्री क्लास है आपकी ग्यारह से बारह, बारह से एक, और ये क्लासेस भी आप वहां पर अवेल कर पाएंगे अगले एक साल तक, अगले छः महीने तक, जितने मंथ का आप सब्सक्रिप्शन लें। आज के लिए दोस्तों मेरे साथ में इस क्लास में इतना ही, फिर मुलाकात होगी आपसे।